वेल्कम तु रेट डॉर्ण इंटर्टेन्मेंट बिग बॉस का इंतजार हुआ खत्मु रेड डॉर्ण इंतर्टेन्मेंट आपके ले कर आया है बिग बॉस का तड़का और कंटेस्टेंट का लफ़डा बिग बॉस सीजन 14 सुर्खियों में बना हुआ है हर साल की तरां इस साल भी हर कोई इस reality शोग का इंतजार कर रहा है वहीं दर्शूँं का इंतजार अब और भी लंबा होने वाला है शोग के निर्माताओं ने पहले इसे सितंबर के अंतिम सब्था में ही टीवी पर प्रसाडित करने का फैस्ला किया था लेकिन अब खबर है कि 3 अक्टूबर को बिग बॉस को आप अपने घर पर देख सकेंगे 14 सीजन में कौन-कौन से सेलेबरिटीज बतोर कंटेस्टेंट शामिल होंगे इसके काफी चर्चा हो रही है हाला कि अभी तक ओफिशली लिस्ट जारी नहीं होई है लेकिन कई सेलेबरिटीज हैं जिनका नाम बिग बॉस 14 के लिए सामने आ रहा है और सोशल मीडिया पर इन सितारों के खुप चर्चा भी हो रही है खबरों के माने तो नागीन फेम एक्टरिस जैसमीन भसीन ने बिग बॉस 14 के लिए हां कर दिया है जैसमीन भसीन को नागीन फोर के अलावा दिल तो हैपी है जी दिल से दिल तक और खत्रों के खिलाडी में देखा जा चुका है उनकी काफी अच्छी फैंस फॉलोविंग है निशांत मलकानी सलमान खान के घर कैद होने वाले सितारों में अब जी टीवी के टीवी सीरियल गुड़न तुमसे ना हो पाएगा के स्टार निशांत का नाम भी शामिल हो गया है सीरियल गुड़न तुमसे ना हो पाएगा में निशांत ने अक्षे जिंदल का किरदान निभाया था और उन्हें खोब सरहाना मिली निया शर्मा टेलिवीजन के सबसे पॉपुलर रियालिटी शो बिग बॉस सीजन 14 में नागिन 4 में इच्छाधारी नागिन का करदार निबाने वाली एक्ट्रेस निया शर्मा भी हिस्सा ले सकती है उनका नाम जोरो से सुशल मीडिया पर चल रहा है पवितरा पुनिया, एक्ट्रेस पवितरा पुनिया को भी बिग बॉस सीजन 14 में साइन किये जाने के खबरे खुप सामने आ रही है एक वक्त पर पाराश शावला के साथ रिलेशन को लेकर शर्चा में रही पवित्रा बिग बॉस सीजन 13 में शामिल होना चाती थी पर किसी वज़ा से नहीं हो सकी लेकिन अब उनका नाम ट्रेंडिंग पर है नेना सिंग एक्रिस नेना सिंग बिग बॉस के घर में आने को बेताब है और सभी की नजरे उन पर टीकी हुई है शोशल मीडिया पर नेरा के नाम को लेकर काफी चर्चा हो रही है उनके फैंस को उन्हें बिग बॉस में देखने का भी काफी इंतिजार है हाला कि इन सभी कंटेस्टेंट का नाम ओफिशली सामने नहीं आ सका है लेकिन उमीद की जा रही है कि बिग बॉस सीजन 14 के ये कंटेस्टेंट आपको सलमान खान के घर में नजर आ सकते हैं अगर आपके पास भी बिग बॉस 14 से जुड़ी होई कोई जानकारी है तो उसे कमेंट बॉक्स में जरूर शेयर करें